सब्सक्राइब कीजिए प्रथमेश ज्योतिष चैनल को ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।
आज की वीडियो में हम बात करेंगे आपके विवाह की उम्र कौन सी होगी, आपका विवाह किस दिशा में होगा और कौन से वो महीने हैं जिस महीनों में आपके विवाह की संभावना अधिक होगी। और अगर आपका विवाह नहीं हो पा रहा तो उसके क्या उपाय करने चाहिए जैसे शीघ्र विवाह हो। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। तो आज की वीडियो में हम बात करते हैं मिथुन राशि की, जिसकी भी चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, राशि मिथुन हो या फिर आपका नाम जो है वो का की कु घ ड़ ढ के को ह से शुरू होता हो तो आपकी राशि मिथुन है। और मिथुन राशि के जो स्वामी होते हैं वो बुध होते हैं। ये द्वि स्वभाव वाली राशि मानी गई है। इसका तत्व वायु है, ये वायु तत्व की राशि है और इनके इष्ट देवता होते हैं गणेश भगवान। तो अब हम बात करते हैं, मैं आपका हमारा जो मेन वीडियो है वो आपकी राशि के अनुसार आपका विवाह कब होगा। तो मिथुन राशि का जो विवाह के वर्ष होते हैं, अगर आप 19 वर्ष से शुरू होकर इनके विवाह के योग 27 वर्ष तक रहते हैं और आमतौर पर 19 वर्ष से इनके विवाह का शुरुआत होती है और 27 वर्ष तक विवाह हो जाता है। बात करें किस महीनों में होता है तो अप्रैल मई ये इनके विवाह के प्रबल योग माने गए हैं। अप्रैल और मई महीने में इनका विवाह होता है। अगर हम बात करें दिशा की, किस दिशा में होता है, तो बुध का जो दिशा होती है वो उत्तर दिशा को माना गया है। तो मिथुन राशि के जो जातक या जातिका हैं उनका विवाह आमतौर पर उत्तर दिशा में होता है। जनरली ये सारे नियम चाहे लड़का हो या लड़की मिथुन राशि वालों पर लागू होते हैं। अगर आपकी कुंडली में जो सप्तम भाव होता है, विवाह का भाव होता है, उसमें कोई ग्रह बकरी ना हो, पाप ग्रह ना हो, जैसे कि मंगल, सूर्य, राहु, शनि, अगर ये ना हो तो आपका विवाह जो नियम बताए गए हैं इन वर्षों में अवश्य हो जाता है, इन महीनों और दिशा में होता है। लेकिन अगर नहीं हो पा रहा तो इसका कारण आपकी सप्तम भाव होगा। उन्हें आप दिखाइए किसी जोशी को और उसका निवारण कीजिए। निवारण के लिए जो मिथुन राशि के दे, इष्ट देव हैं गणेश भगवान को माना गया है, तो गणेश भगवान को दूर्वा बहुत पसंद है। आप किसी भी गणेश मंदिर को बुधवार के दिन जाइए और गणेश भगवान को दूर्वा अर्पित कीजिए। मंत्र है ओम गंग गणपतये नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए दूर्वा अर्पित करें। इसके अलावा किसी नदी पर आप बहते हुए साफ जल में दूर्वा को चढ़ाएं। इससे और बुधवार के दिन हरे वस्त्र पहने, हरी चीज़ों का सेवन करें, जैसे पालक है, मूंग की दाल है, लौकी है, मतलब जो भी हरे रंग की सब्जी हो उसको आप खाने में ग्रहण करें तो आपके लिए अच्छा होगा। आपका बुध मजबूत होगा, क्योंकि बुध होता है वो बुद्धि के देवता होता है, आपकी वाणी के देवता होते हैं, जिसकी वजह से आपका जो नौकरी व्यापार में आप तरक्की करते हैं। अगर आपका बुध कमज़ोर होगा तो इन क्षेत्रों में भी आपको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो अपने बुध को मजबूत कीजिए और ये कुछ उपाय कीजिए। बुधवार के दिन आप खुद भी हरे वस्त्र पहनिए या हरी चीज़ों का सेवन कीजिए और उनका दान भी कीजिए। गाय को शाम होने से पहले बुधवार के दिन दूर्वा खिलाएं और हरी वस्तुओं का दान करें। अगर फिर भी आपका जो बुध ग्रह है वो कुछ ज़्यादा ही कमज़ोर है या पीड़ित है तो उसके लिए एक मंत्र है, ओम द्राम द्री द्रौ सह बुद्धाय नमः। इस मंत्र का जाप कीजिए। अगर ये आपको कठिन लगता है तो आप ओम बुद्धाय नमः मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। इनकी संख्या नौ हज़ार बताई गई है। इन मंत्रों का जाप करेंगे और गणपति भगवान की पूजा करेंगे तो आपका बुध मजबूत होगा और आपके जो नौकरी, व्यवसाय या विवाह के संबंध में जो कठिनाई आ रही होंगी वो अवश्य दूर होंगी। बुध का जो रत्न है वो पन्ना बताया गया है, जो हरे रंग का होता है। आप बुधवार के दिन इसे धारण किए, आपकी समस्याएं दूर होंगी। लेकिन ये किसी ज्योतिषी के सलाह के बिना धारण ना करें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। इसे आप कनिष्ठा उंगली में, छोटी उंगली जो कहते हैं उसमें धारण कर सकते हैं, लॉकेट बनाकर पहन सकते हैं, लेकिन किसी की लेकिन किसी की सलाह के बाद ही ये करें। आशा है वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तब लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।